हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।
जय माँ इंद्राक्षी। इंद्राक्षी धाम में दर्शकों आप सभी का हम हार्दिक स्वागत करते हैं। आइए इस विशेष अंक में हम बात करेंगे vrishabh rashi के जातक मार्च के महीने में क्या विशेष उपाय करें। मार्च का महीना अपने आप में बड़ा ही लाभान्वित करने वाला माह होता है। क्यों? क्योंकि नया संवत्सर इसके बाद प्रारंभ होता है, इसलिए हम अपने नए साल के, हिंदू नए साल के करीब हैं और अंतिम महीने के ये उपाय कर रहे हैं। तो है ना खास, तो ध्यान से अपने आप भी करिए, अपने परिवार वालों से भी जो जो जिनकी राशि है उनसे उपाय ज़रूर कराइएगा। इस अंक में जो हम उपाय बताएंगे वो कौन-कौन कर सकता है। जिन जातकों की vrishabh rashi है जन्म से वो ये उपाय करें। जिनका वृषभ लगन है Taurus यानी कि वो ये उपाय करें। जिनको पुकारते नाम से जिनकी ये राशि बनती है वो ये उपाय करें। आया समझ में? अब जब ग्रह परिवर्तित होते हैं तो कहीं ना कहीं हर चीज़ के ऊपर विशेष असर आता है, लेकिन ग्रह रोज नहीं बदलते हैं, ये भी आप सुन लें। इसलिए हमें राशि से संबंधित रोज उपाय करने की आवश्यकता नहीं होती है। इस महीने कौन-कौन से ग्रह बदल रहे हैं आप एक झलक देख लें। 14 मार्च को सूर्य मीन में चले जाएंगे। मंगल पूरा महीना वृषभ में ही रहेंगे, यानी कि आपकी राशि में मंगल रह रहे हैं, लेकिन राहु के साथ युतिबद्ध हैं, जो कि अच्छा नहीं होता। 22 फेब को चेंज हुए थे। बुध 11 मार्च से कुंभ में चले जाएंगे। बृहस्पति कोई राशि परिवर्तन नहीं कर रहे हैं, मकर में है, मकर में ही रहेंगे। शुक्र 17 मार्च से मीन राशि में उच्च के हो जाएंगे। शनि मकर में है, मकर में ही रहेंगे पूरा महीना। राहु वृषभ में ही रहेंगे आपकी राशि में, और केतु वृश्चिक में है, वृश्चिक में ही रहेंगे। केतु कोई राशि परिवर्तन नहीं कर रहे हैं, राहु नहीं कर रहे हैं, शनि नहीं कर रहे हैं, बृहस्पति नहीं कर रहे हैं, है ना। और मंगल भी कोई राशि परिवर्तन इस महीने नहीं कर रहे हैं। कुछ ही ग्रहों का परिवर्तन है, लेकिन उन ग्रहों का परिवर्तन भी आपके जीवन के ऊपर शुभ हो, आपके घर में संपन्नता वैभवता उत्पन्न हो, इसीलिए उपाय जरूर करना। अब ये तो हुई राशि की बात। हर महीने कुछ तारीखें ऐसी होती हैं जो कई बार जीवन में कुछ अशुभ परिणाम ले आती हैं। ईश्वर न करे ऐसा हो, उन तारीखों में सावधान रहें। तारीखें नोट करें, सात मार्च, आठ मार्च, सत्रह मार्च, अट्ठारह मार्च, सत्ताईस मार्च, ये तारीखें हैं। बाकी घबराने की आवश्यकता नहीं है। कोई भी राशि एक व्यक्ति की नहीं होती है। अब जैसे आपकी क्या राशि है? वृषभ, वृष, Taurus. आपकी राशि से संबंधित पूरे विश्व में करोड़ों लोग बसते हैं, इसलिए कभी भी कोई नकारात्मक तथ्य सुन करके आप लोग ना डरा करें, क्योंकि सभी के ऊपर एक सी घटनाएं नहीं घट सकती, है ना। इस महीने कुछ सामान गुम होने का, खोने का, चोरी होने का भय है, सावधानी से रहें। कारोबार में बढ़ोतरी हो सकती है। पेट और घुटनों की समस्याएं और थोड़ा नेत्रों में कुछ न कुछ समस्याएं उत्पन्न होने का भय है, सावधानी रहे रखें। अदरवाइज़ जो हम उपाय बता रहे हैं उन्हें प्रेम से और मन से करें। अब आइए उपाय की बात करते हैं। आपकी जो राशि है उसके स्वामी हैं शुक्र। शुक्र का संबंध शुक्रवार से भी है, सफ़ेद वस्तुओं से भी है। हमें एक उपाय करना है, क्योंकि आपकी जो राशि है क्या है? वृषभ, और vrishabh rashi में मंगल और राहु एक साथ बैठे हैं। जिनका वृषभ लगन है तो लगन में मंगल राहु आ गए, और कहीं पर भी जहाँ पर भी आपकी vrishabh rashi है तो वहाँ राहु तो उसके साथ युतिबद्ध है ही। वाद विवाद कहीं ना कहीं थोड़ा सा नुकसान ये करा भी सकते हैं। तो उसी के निमित्त हमें क्या विशेष करना है जिससे ईश्वर की कृपा हमारे ऊपर, हमारे परिवार के ऊपर अच्छे से बनी रहे। आप एक काम करें, आप कम से कम 200 ग्राम सफ़ेद चावल ले लें शुक्रवार की सुबह, या बड़ी बड़ी भर कर के दो मुट्ठी ले लें। दोनों मुट्ठियों को, दो दो मुट्ठी चावल या 200 ग्राम चावल आप अच्छे से पानी में उबाल लें। जब वो चावल अच्छे से पानी में बॉयल हो जाए, उबल जाए, तो वो उबला हुआ चावल आप पक्षियों को डालें। ऐसा आपको कितनी बार करना है? ऐसा आपको दो शुक्रवार या तीन शुक्रवार आप करेंगे तो आपको अच्छा रिजल्ट मिलेगा। कायदे में तो अगर चार शुक्रवार कर दें तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन कम से कम तीन शुक्रवार आप जरूर करें। आगे बढ़ते हैं। शुक्रवार के दिन प्रयास करें कि सफ़ेद शर्ट पहने और महिलाएं कोई गोल्डन या चमकीला या सुनहरा या आ, क्रीम से रंग का, क्रीमिश रंग का कोई भी वस्त्र परिधान प्रयोग में लाएं, अच्छा रहेगा।
शाम के समय अगर समय मिल जाए, आप चाहे महिला हैं या पुरुष हैं, जो भी हैं, सम, समय मिलना चाहिए। शाम के समय भगवती लक्ष्मी के सामने बैठें और सुगंधित पुष्प चढ़ाएं और एक बार श्री सूक्त का पाठ करें। इस वर्ष का, हिंदू वर्ष का, सनातन वर्ष का ये अंतिम महीना है। इसके बाद हम नए वर्ष में संवत 2078 में, 78 में हम प्रवेश कर जाएंगे, ताकि हमारा आने वाला आगामी वर्ष भी शुभ हो। और ये वर्ष कैसे कैसे सबका बीता है, कोरोना काल रहा, क्या क्या रहा, सबके सबको जानते हैं। आगे ऐसी कोई दुखद घटनाएं किसी के साथ ना हो, सबके परिजन सुरक्षित रहें, अच्छे से रहें। श्री सूक्त भगवती वैभवता का आशीर्वाद देती हैं और जब वैभवता आती है तो खान में, पान में, स्वास्थ्य में, हर जगह में वैभवता की प्राप्ति माँ भगवती लक्ष्मी करा देती हैं। तो हर शुक्रवार शाम के समय भगवती को सुगंधित पुष्प चढ़ाएं और यदि खीर अर्पण कर सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है। अर्पण करके एक बार या तीन बार या सात बार श्री सूक्त का पाठ करें, आनंद आएगा। ये ज़रूर करिएगा। अब आगे बढ़ते हैं एक उपाय और। हमने पहले भी बताया था, खुशबू में शुक्र का वास होता। खुशबूदार इलायची, खुशबूदार सौंफ, खुशबूदार कोई भी खाने का पदार्थ आप शुक्रवार के दिन किसी मित्र को गिफ्ट करें, है ना। आजकल तो खुशबूदार सुपारी भी आती है, बहुत सारी चीज़ें मिलती हैं। टैबो को नहीं, गलत चीज़ बिल्कुल नहीं, जो सौम्य है, शुद्ध है। खुशबूदार कोई मिठाई हो सकती है, जैसे गुलकंद होता है, गुलकंद किसी को दे सकते हैं। खुशबूदार और भी कोई चीज़ हो सकती है खाने की, तो वो किसी को भी आ, मित्र ना लें, क्योंकि आजकल लोग वहम करते हैं। अपने घर में किसी बड़े बुजुर्ग को भी दे सकते हैं या कहीं उसको मंदिर में भी हम दे सकते हैं। ऐसा आपको तीन शुक्रवार करना है, बहुत अच्छा लाभ मिलेगा। अंतिम उपाय, शुक्र का संबंध रोशनी से भी है, तो शुक्रवार के दिन किसी धर्म स्थान में कोई ट्यूबलाइट, बल्ब या कोई भी ऐसी रोशनीदार चीज़ किसी मंदिर में हम दे सकते हैं। भाई किसी न किसी मंदिर में जाए, कोई ना कोई बल्ब ख़राब होता है, ट्यूबलाइट ख़राब होती है, नहीं भी होती है, दे आए आप, है ना, ये मना नहीं करता कोई, सब ले लेते हैं। तो एक ट्यूबलाइट या एक रोशनी वाला अच्छा सा बल्ब अपनी जगह कोई छोटा लगाए, थोड़ा बड़ा लगा दें, अच्छा सा रोशनी हो जाए भगवान के दरबार में, तो ऐसा आप करिएगा। इससे ऐसा कितनी बार करना है, एक या दो शुक्रवार कर दीजिएगा, बहुत है। और प्रत्येक शुक्रवार चलते फिरते उठते बैठते आपको ध्यान रखना है, ओम शुक्राय नमः, ओम शुक्राय नमः, मनी मन मनी मन हर शुक्रवार ऐसा रिपीट किया करें मार्च के महीने में, ओम शुक्राय नमः, ओम शुक्राय नमः। बस ये vrishabh rashi से संबंधित उपाय थे। भगवान आपकी समस्त मनोकामनाएं पूर्ण करे। सनातन धर्म के हिसाब से हिंदी का ये अंतिम महीना है। अगले महीने हम नव वर्ष में जाने वाले हैं। सबका शुभ हो, मेरा ये शुभ आशीष सबके लिए है। अगले महीने के उपाय और भी खास बन जाते हैं, तो ध्यान से सुनिएगा और करिएगा। गौरी शंकर रुद्राक्ष पहनना, शिव परिवार रुद्राक्ष पहनना भी आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहता है। घर में श्री यंत्र की साधना करना भी आप लोगों के लिए बहुत अच्छा रहता है। हमने मेष राशि से लेकर के मीन राशि तक के बारह राशियों के उपाय बताए हैं इस महीने के मार्च के। यदि आपके घर में किसी और की कोई और भी राशि हो, अपनी राशि सुने और अपने उपाय कर लें। इन्हीं शब्दों के साथ हम अपनी वाणी को विराम देते हैं। जय माँ इंद्राक्षी।
मेरी बहुत दिन से दिली इच्छा थी कि आप जैसे कोई मुझे धर्मात्मा पर महापुरुष मिले और मैं वहाँ जाके जुड़ के और देश समाज से के लिए कुछ कर पाऊँ। कई चीज़ें हैं समाज में, समाज सेवा में भी मन में वो शांति नहीं मिली, जैसा आप समझ सकते हैं कि बहुत सारी गड़बड़ियाँ भी रहती हैं। आज का अनुभव यही है कि मुझे आस लगता है कहीं सही रास्ता मिल गया है, सही मंजिल मिल गई है, जो मैं करना चाहती थी शायद अब मैं कर पाऊँगी। Thank.
किसी भी समस्या के समाधान के लिए मिले प्रसिद्ध हस्तरेखा एवं vastu विशेषज्ञ प्रोफेसर धर्मेंद्र शर्मा जी से। नोट: शिविर में भाग लेने हेतु एवं व्यक्तिगत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुबह 10 बजे से शाम 6 बजे तक। हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले। और अधिक जानकारी के लिए फेसबुक पेज को लाइक करना ना भूलें।